हरिही ओम प्रतमहसकंदह तृतियोध्यायाह चत्वारिवशत्तमह श्लोकह इदं भागवतन नाम उराणं ब्रम्हसं मितं उत्तम श्लोक चरितं चकार भगवान रुशिही भागवत जी का परीचई अनुष्टुप श्लोक में बहुत ही सुत्रात्मक डंग से लेकिन विशद अर्थ का ए मोधक है सुत्रात्मक शब्दों में कह दिया इदं भागवतन ब्रम्हसं मितं पूराण मस्ति अर्थात यह भागवत ब्रम्हसं मित भगवत चरित्रों से परिपूर्ण है उत्तमश लोक चरितम उत्तम भगवान का उत्तम भगवत भक्तों के चरित्र का जहां वर्णन है और यह चकारव मने रचा हुआ है बनाया हुआ है भगवान रुशी ने अर्थात वेदिव्यास जी ने लेकिन इतने शब्दों में कहते कहते यह भागवत जी का बहुती उत्तम चरित्र शब्द है और ब्रम्हसं मितम है और भागवतम शब्द है भातियत सर्व लोकेशू गीयते नारदा दिविही वरिष्टम सर्व शास्त्रेशू त्रायते भवसागरात भा दिखाई देता ह , चमकता है το सर्व लोकों लोगम篇 अरथा चतुरदश भुवन मेन यह सर्वत्र व्यापत है को दूसरा अक्षर में गवर नारदा दिवी ही उत्तमे ही भक्ते ही सदा सर्वदा गीयते है आरे वह वरिष्टम सर्व शास्त्रेशू सभी स्सास्त्रों में यह स्सात्र है और तो त्रायति भवसागराद सोंसार सागर से मनुश्य जीवात्मा तैर जाता है एक बार यदि भागवत जी वो अनन्य निष्ठा से भगवत भक्ति में आसक्त होते हुए भगवत चरित्रों का गुणगान कर लेता है तो मुक्ति उसके करतले स्थिता और उदाहरन दिया है प घजिंद्र का मोक्ष देखो परिक्षित की स्थिति देखो भागवत जी के केवल स्रवन मात्र से मनुश्य जीवन वो यह इस भवपार हो जाता है और इसलिए भागवत जी का नित्य पठन श्रवन और चिंतन अनुसंद्धान पुर्वक करते ही रहना चाईए हरिश्य रन हरिश्यर्णम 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 इदां भागवतन्नाम पुराणं ब्रह्मसं मितं पुत्तमश्लोक चरितं चकार भगवान रुशिः